Hi guys, welcome back to my channel Bharat budgie lovebird. तो कैसे हो सारे, उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, आपके बस ठीक होंगे। आप भाइयों के दुआ से मैं भी ठीक हूँ, मेरे बस भी ठीक है। तो गाइज आपका भाई भारत एक बार फिर हाजिर है एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं budgies की उस जानलेवा बीमारी के बारे में जिससे कि budgies का बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जिसको ये बीमारी हो जाती है वो चालीस परसेंट budgies हैं जो बच पाते हैं। वो भी क्यों? हमारी केयरिंग के ऊपर, हमें वो बीमारी का टाइम से पता लगना उसके ऊपर, और अच्छे से उसका ट्रीटमेंट करने के ऊपर, और अच्छे से कौन सी मेडिसिन दें उसके ऊपर होता है कि चालीस परसेंट budgies बच जाते हैं। लेकिन बहुत से लोगों को होता है अगर वो बीमारी लग जाए तो उसको उसे मतलब निजात पाना बहुत मुश्किल होता है। जिस, जिस उस बीमारी का नाम है गाइज, आपको आपने थंबनेल में देख लिया होगा, लूज मोशन, और उसका ही पार्ट होता है एक डायरिया। तो ये इतनी खतरनाक बीमारी होती है। एक तो budgies के अंदर बहुत कम बीमारी आती है देखने के लिए, कुछ चुनिंदा बीमारी है, लूज मोशन हो गया, और कुछ कुछ चुनिंदा बीमारी है, ठीक है, जिसके कारण budgies बहुत जल्दी एक्सपायर कर जाता है। गाइज ये इतनी खतरनाक बीमारी होती है, अगर दो दिन से ज़्यादा अगर budgies को ये हो जाए तो तीसरे दिन आपको budgies एक्सपायर मिलेगा, वो बचेगा नहीं। तो उसका पता लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आज हम इस टॉपिक में वीडियो में budgies को लूज मोशन लगे हुए हैं उसके उसको आइडेंटिफाई कैसे करें ये बताएंगे। budgies को जो ट्रीटमेंट देना है, यानी कि जो उसके लिए मेडिसिन वगैरह है वो कौन सी है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और जो भी उपाय वगैरह है उसके बारे में हम बात करेंगे कि हमें क्या-क्या हमें सावधानी बरतनी चाहिए। तो गाइज सबसे पहले बात करेंगे कि budgies को अगर लूज मोशन लगे हों तो हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो गाइज अगर आपके budgies को लूज मोशन लगे हैं, आपको ध्यान से देखना है। पहला, आपका budgies जो है वो जो पैरट है वो सुस्त बैठ जाएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। कोई और वीडियो देखो देखो कोई बात दिक्कत नहीं है, देखो मत देखो, लेकिन ये वाली वीडियो आप जरूर देखिए क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। और हो सकता है कि अगर आपके budgies की बीमारी हो तो आप ये वाली वीडियो की मदद से अपने budgies की जान बचा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट आ गया कि जो हमारे budgies होते हैं उनको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। अगर गाइस budgies, पहले ये बता दिया मैंने आपको कि वो सुस्त बैठ जाते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि जिस भी वो स्टिक पे बैठते हैं, जिस भी वो स्टिक पे बैठते हैं, आपको देखना है कि उसके नीचे जो उनकी जो वेस्ट होता है, यानी कि जो उनकी पोटी वगैरह होती है वो बिल्कुल वाटरिट होती है, यानी कि उसके अंदर जो लिक्विड होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन अगर नॉर्मल budgies होता है, जब नॉर्मल वो अपना वेस्ट करता है तो वेस्ट निकालता है तो उस, वो बिल्कुल थोड़ा ड्राई होता है। लेकिन जिस budgies को लूज मोशन लगे हों उसको ये सबसे जब सबसे इम्पोर्टेंट होता है, इंफॉर्मेशन होती है कि आपको बहुत जल्दी पता लग जाता है, क्योंकि जो नीचे जो क्योंकि ये स्टिक पे बैठते हैं, उस स्टिक के नीचे ऐसे जब जहाँ पे स्टिक बैठ लगी होती है वहाँ पे उसके नीचे नीचे ऐसे करके इनकी जो वेस्ट होती है उसका वो लाइनिंग सी हो जाती है, और वहाँ पे आप वहाँ देख के आप पता लगा सकते हैं कि हमारे budgies को लूज मोशन लगे पड़े हैं। बहुत सारे budgies होते हैं तो वो पता लग पाना मुश्किल होता है, तो उससे आप पता कैसे लगाएंगे बहुत सारे budgies हैं भाई किसको लूज मोशन लगे हैं। एक तो सुस्त बैठा होगा, दूसरा उसकी जो वेंट होती है उसको पकड़ चेक कीजिए, वहां से वो ग्रीन ग्रीन टाइप में हो रखी होगी, ठीक है, ग्रीन ग्रीन हो रखी होगी और थोड़ी जो पुट्टी वगैरह है उसके वहां पे लगी होगी, वेंट है वो झुकी हुई होगी, आंख थोड़ी सी उसकी आ, बिल्कुल कहते हैं ना कि बिल्कुल सुस्त आंख होंगी, बिल्कुल ऐसे मुरझाई हुई आंख होंगी उसकी, ठीक है, बिल्कुल एक्टिव नहीं होगा वो, ये, ये उसकी होती है पहचान, ठीक है। और वो जाली वगैरह से चिपका होगा, तो ये उसकी कुछ कुछ पहचान होती है। अब बात करेंगे गाइज उसका जो ट्रीटमेंट है वो हम कैसे करें, कौन कौन सी मेडिसिन देनी है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूंगा कि हमें budgies को क्या क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए। गाइज budgies को ट्रीटमेंट हमें सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है, एक होता है क्योंकि गर्मियों के अंदर budgies बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं, बहुत ज़्यादा उनको लूज मोशन वगैरह होते हैं। ये बताना मैं भूल गया क्योंकि budgies को ही लूज मोशन लगता क्यों है, कारण भी जान लीजिए आप। गाइस budgies को लूज मोशन दो ही कारणों से लगता है, पहला बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो, दूसरा continue continue heavy soft food देने से हमारा जो budgies है वो उसको budgies को क्या नाम है मोशन लगते हैं। गर्मी के कारण भी बहुत जल्दी मोशन लगते हैं और बहुत कंटिन्यू आप ग्रीन फूड दोगे, कंटिन्यू पालक वगैरह दोगे तो आपको आपके budgies को लूज मोशन है वो लग जाएंगे, ठीक है। अब बात करें ट्रीटमेंट के बारे में। गाइस स्क्रीन पे आपको चलती हुई दिख, दिखाऊंगा जो मेडिसिन है उसको मैं आपको स्क्रीन दिखा दूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, किसी मेडिकल शॉप पे जाएंगे आपको आसानी से मिल जाएगी। सबसे पहले गाइस क्या करना है आपको, एक O R S O R S का घोल होता है, पाउडर होता है, जो कि हम अपने खुद के बच्चे के लिए, बच्चों के लिए यूज करते हैं। ओ आर एस का घोल वो लाइए एक पाउच, ठीक है। दूसरा एक इलेक्ट्रॉन का पाउडर होता है, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा, उसकी भी आप आप फोटो देख रहे होंगे, चल रही होगी फोटो, ठीक है। तीसरा एक आती है नॉरफ्लॉक्स टीजेड, नॉरफ्लॉक्स टीजेड टैबलेट होती है, ठीक है, वो। और एक एक और है टेट्रासाइक्लिन का पाउडर, वो भी आपको डिस्प्ले पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये तीन चार दवाइयां हैं, आपको क्या करना है, जो भी, भी आपको अवेलेबल मिल जाए, नॉरफ्लॉक्स टीजेड मिल जाए वो सही, ठीक है, और आपको उसका जो टेट्रासाइक्लिन मिल जाए वो सही, और एक और है ओमिनिक्स हंड्रेड, याद आ गया मेरे को, ओमिनिक्स हंड्रेड होती है, सिरप होती है, वो एंटीबायोटिक होती है और लूज मोशन में भी बहुत ज़्यादा कारगर होती है, ठीक है। जो आपको मिल जाए, क्योंकि मैंने तीन चार दवाइयाँ बता दी हैं, बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम करती हैं दवाइयाँ, ठीक है, मैंने आपको बता दिया है। और इनको आप देना, देने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। कभी भी आप, क्योंकि बस देखो जब मेडिसिन को पानी में डालेंगे ना, तो बजी जब पानी पीते हैं तो थोड़ा सा मुँह के अंदर डालेंगे, जब भी उनको दवाई का टेस्ट आएगा तो वहाँ से वो हट जाएंगे, उसको पियेंगे नहीं। अब वो क्या करना है, शाम के टाइम पानी और खाना निकाल देना है बिल्कुल, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है आपको, मॉर्निंग में तकरीबन नौ बजे, दोपहर के सुबह के नौ बजे आपको जब बिल्कुल बहुत ज़्यादा प्यासे वो हो जाए ना, बिल्कुल budgies आपके बिल्कुल पानी के लिए तड़प रहे हो, ठीक है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा पानी उनको चाहिए होता है, उस टाइम क्या करना है आपको, ओ आर एस का घोल कंटिन्यू, इलेक्ट्रॉन का घोल कंटिन्यू। इलेक्ट्रॉन होता है जो उनकी एनर्जी, जो एनर्जी भी खत्म हो जाती है उसको वो बूस्ट करता है, और ओ आर एस का घोल होता है budgies के अंदर जो पानी की कमी हो जाती है उसको पूरा करता है। नॉरफ्लॉक्स टीजेड, ओमिनिक्स हंड्रेड, टेट्रासाइक्लिन, ये होती है मेडिसिन जो काम करती हैं लूज मोशन के ऊपर, उनके जो बैक्टीरिया होते हैं उनको मारती है, ठीक है। तो आपको अगर नॉरफ्लॉक्स टीजेड मिल जाए तो आपको हाफ गोली, एक लीटर पानी में आपको हाफ गोली ओ आर एस और इलेक्ट्रॉन पाउडर के साथ आपको देनी है, ठीक है, एक लीटर पानी में। टीजेड मिल जाए आपको, सॉरी वो क्या नाम है, वो टेट्रासाइक्लिन मिल जाए तो आपको आधा चम्मच जो पाउडर होता है वो आपको एक लीटर पानी में आपको मिला के देना है, ठीक है। अगर आपको ओमनिक्स हंड्रेड मिल जाए, आपको दस एम एल, ज़्यादा अगर लूज मोशन लग रहे हैं, दस एम एल आपको एक लीटर पानी में मिला के देनी है, ठीक है। आप देख लीजिए budgies कितने हैं, आप कितना पानी देते हैं। मैंने आपको एक लीटर का हिसाब मैंने आपको बता दिया कि एक लीटर पानी में कितनी आपको मेडिसिन देनी है, ठीक है। अब बात की, मैं ये तो हो गई मेडिसिन की बात, ठीक है। अब बात आ गई खाने में आप उनको क्या देना है, क्योंकि लूज मोशन लगते हैं तो उनके डाइट को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी सॉफ्ट फूड आप उस टाइम आप उनको मत दीजिए। अगर लूज मोशन लगे हुए हैं, कोई भी सॉफ्ट फूड ना ही गंदम यानी गेहूं देना है आपको, ना ही आपको कोई भी ग्रीन फूड देना है। पालक तो आपको कतई भी नहीं देना है, बहुत ज़्यादा गर्म होता है। ठंडा पानी यूज़ करना है आपको, बिल्कुल ठंडा पानी में, नॉर्मल पानी होता है जो ठंडा, गर्म पानी नहीं करना, ठंडा पानी आपको यूज़ करना है, ठीक है। अगर दे सकते हैं तो आप ज़्यादा चाहें तो आप फूड तो बॉयल राइस दीजिए, वो भी बहुत कम, क्योंकि जो चावल होते हैं बॉयल उबले हुए, उनकी तासीर होती है ठंडी, वो बहुत ज़्यादा काम करती है लूज मोशन के अंदर, ठीक है। तो ये हो गया आपको, कोई भी आपको ग्रीन फूड आपको नहीं देना है, ठीक है। तो ये कुछ ट्रीटमेंट वगैरह है, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। बीमारी बहुत जानलेवा होती है, ठीक है, इसके बारे में आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए आपके budgies को, क्योंकि मैक्सिमम budgies हैं वो आपको आपको गाइस पता ही नहीं लगेगा आपका budgies को लूज मोशन भी हो गया है और आपका जो budgies है वो एक्सपायर कर गया है। सबसे बड़ी बात होती है आपको मॉनिटरिंग करनी है, आपको देख रेख करनी है कि हमारा budgies है वो ठीक है। अगर सुस्त बैठा है तुरंत कोर्स कराएं। कोई भी ओमिनिक्स हंड्रेड का कोर्स तो आप कंटिन्यू पंद्रह दिन में एक बार आपको कराना ही कराना है, ठीक है। तो गाइस छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर भाई की वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों में शेयर करना, ठीक है। आपका भाई ऐसे आपके लिए नई नई वीडियो, अच्छे अच्छे टॉपिक, इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहता है, ठीक है। नहीं तो वीडियो करते हैं समाप्त, बहुत लंबी वीडियो हो गई है। तो मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, बाय फ्रेंड, अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें, खुदा हाफिज़।